Hello everyone, welcome to study by sandeep Rohilla. देखिए फ्रेंड्स, CSIR की तरफ से कंबाइंड एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज एग्जामिनेशन 2023 रिलीज़ की गई है। तो इसके अंदर देखिए CSIR में हमारी किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज रिलीज़ की गई हैं। इसके अंदर देखिए section officer and assistant section officer की पोस्ट रिलीज हुई हैं। Total number of vacancies triple four यानी कि चार सौ चवालीस टोटल वैकेंसीज हैं। अब इसकी जो डेट है एप्लीकेशन की आप सबको पता लग ही गया होगा, 8 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है और बारह दिसंबर सॉरी बारह जनवरी 2024 तक लास्ट डेट रहेगी। अगर फीस एप्लीकेशन की बात करें तो फीस एप्लीकेशन आपको 14 जैन तक फिल करनी है, सबमिट करवानी है। अगर इसकी एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम आपका फरवरी 2024 सेकंड या थर्ड वीक के अंदर CSIR section officer, assistant section officer की जो पोस्ट हैं उनका एग्ज़ाम पेपर 1 करवा लिया जाएगा सेकंड एंड थर्ड वीक के अंदर, फरवरी के अंदर। ठीक है, तो करीब करीब टोटल 60 दिन हैं प्रिपरेशन के लिए, 2 मंथ। उसके बाद अगर आपको बात करें इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज किस लेवल की हैं, तो सैलरी क्या रहेगी आपकी, सैलरी पे बात कर लेते हैं। सेक्शन ऑफिसर की है तो इसके अंदर टोटल जो ग्रेड पे है, पे लेवल 8 का है, गजेटेड ऑफिसर की वैकेंसीज हैं, ग्रुप बी की पोस्ट है। यूनिवर्सिटी डिग्री ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए दोनों के अंदर। ठीक है, एज लिमिट की अगर बात करें तो 33 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। टोटल सेक्शन ऑफिसर की बात करें तो इसमें टोटल 76 नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। बेसिक सैलरी सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार सौ तक आपकी सैलरी रहेगी। उसके बाद अगर बात करें असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की तो इसमें टोटल तीन सौ अड़सठ नंबर ऑफ पोस्ट रखी गई हैं। ग्रुप बी की नॉन गजेटेड ऑफिसर की ये पोस्ट है, पे लेवल 7 की पोस्ट रहेगी। बेसिक सैलरी चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक जा सकती है। तो ये तो बात थी कि सैलरी कितनी मिलेगी, किस लेवल की पोस्ट है। अब इसमें कैटेगरी वाइज कितनी पोस्ट हैं तो ये देखिए इसके अंदर बोल रखा है 28, 26, 22, टोटल 76 पोस्ट। उसके बाद अगर बात करें 368 यहाँ पर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की हैं। ओबीसी की बात करें तो 102, जनरल की बात करें तो 151, ईडब्ल्यूएस 35, एसटी 26, एससी 54 पोस्ट है।
तो ये तो आप सबको पता लग गया। उसके बाद अगर हम मेन बात करें इसकी एग्ज़ाम फ़ीस की, तो पाँच सौ रुपये जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को पे करना है। S C S T P W D के लिए कोई भी फीस नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें पेपर पैटर्न का, तो इसमें देखिए पेपर वन जो फरवरी में कंडक्ट करवा लिया जाएगा सेकंड और थर्ड वीक के अंदर। इसमें आपका जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रीहेंशन रखा गया है। अकेला अगर जनरल अवेयरनेस की बात करें तो जीए इसके अंदर सौ नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे, पॉइंट थ्री थ्री की नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, यानी कि वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। उसके बाद इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश के अंदर कॉम्प्रीहेंशन आपका फिफ्टी मार्क्स के रहेंगे, पॉइंट थ्री थ्री की इसमें भी नेगेटिव मार्किंग है। तो टोटल वन फिफ्टी मार्क्स और वन फिफ्टी नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर रहेंगे। टाइम की बात करें तो वन ट्वेंटी मिनट्स का टाइम दिया गया है। उसके बाद अगर पेपर टू की बात करें तो पेपर टू आपका जैसा एसएससी सीजीएल का आता है वैसा ही एग्जाम रहेगा। Twenty eight five twenty five question रहेंगे, जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी। यहाँ पर अर्थमेटिक मैथ आएगा, एडवांस का नहीं आएगा। तो दो सौ नंबर ऑफ मार्क्स रहेंगे, टू थर्टी इनके ढाई घंटे का यहाँ पर टाइम दिया गया है। Paper three English Hindi descriptive pen paper question paper होगा, ऐसे प्रेसी लेटर एप्लीकेशन आपको लिखना होगा, वन फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। उसके बाद अगर इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू आपका सिर्फ सेक्शन ऑफिसर की पोस्ट के लिए रखा गया है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की बात करें तो इसके अंदर सीपीटी रखा गया है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, जो कि क्वालिफाइंग पेपर रहेगा। इसमें आपके मार्क्स नहीं जुड़े ऐड होंगे, ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग एग्जाम रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कंप्लीट पेपर पैटर्न दे रखा है। पेपर वन की अगर बात करें syllabus की तो हिस्ट्री ऑफ इंडिया आएगा एंड इंडियन नेशनल मूवमेंट, इसमें से ट्वेंटी फाइव मार्क्स का ये रखा गया है। Constitution of India, polity, governance, social justice, बीस से पच्चीस नंबर का यहाँ से भी आपके पास क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। करंट इवेंट्स की अगर बात करें तो करंट के भी आपके यहाँ पर बीस से पच्चीस क्वेश्चन आराम से आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, पच्चीस से तीस भी जा सकते हैं। उसके बाद इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन की बात करें तो यहाँ पर देखिए comprehension, do as directed, active, passive, direct, indirect, preposition fill in the blanks की फॉर्म में आएंगे, synonym, antonym, sentence correction, उसके बाद पंचुएशन, इडियम एंड फ्रेजेस। ये पूरा का पूरा पैटर्न यहाँ पर 50 नंबर का दिया गया है इंग्लिश का। तो ये था आपका पेपर वन। पेपर टू की अगर बात करें तो general intelligence, reasoning, mental ability 25 marks की रहेगी। अर्थमेटिकल, अर्थमेटिक मैथ आएगा 25 नंबर का। जनरल साइंस आएगी 25 की। Economic, social development and general issues on environmental ecology, biodiversity and climate changes के 25 क्वेश्चन रहेंगे। तो ये पूरा का पूरा syllabus यहाँ पर डिफाइन किया गया है। ये सेंटर दिए गए हैं आपके, ऑल ओवर इंडिया सेंटर रखे गए हैं। तो 10 साल के बाद ये वैकेंसी रिलीज हुई है। तो ये टोटल आपका यहाँ पर syllabus डिफाइन किया गया है कि syllabus किस टाइप से क्या-क्या टॉपिक आपके रहने वाले हैं। डिटेल टॉपिक यहाँ पर दिए गए हैं पूरे के पूरे पेपर वन टू थ्री के लिए। ये देखिए पेपर वन के लिए syllabus दिया गया है, पेपर टू के लिए अलग से syllabus मेंशन किया गया है, पेपर थर्ड के लिए भी यहाँ पर essay writing, precis writing, letter application सब कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है। सीपीटी की अगर बात करें तो सीपीटी में भी आपका देखिए कंप्लीट टॉपिक वाइज syllabus यहाँ पर दिया गया है कि किसमें से आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। ठीक है, तो टोटल यहाँ पर डिफाइन करके हर एक चीज़ को दिया गया है। ये बहुत बड़ी वैकेंसी है जो 10 साल के बाद CSIR में निकली है। सैलरी की अगर बात करें आपकी ग्रॉस सैलरी की, तो वो रहेगी करीब करीब पचहत्तर से अस्सी हज़ार के बीच। ये आपकी ग्रॉस सैलरी बनेगी जो आप सिलेक्शन के बाद यहाँ पर गेन करेंगे। बहुत बड़ा मौका है, अवसर है ग्रेजुएशन कैंडिडेट के लिए, जो साइंस बैकग्राउंड से है उसके लिए तो बेस्ट है ही, बट आर्ट से जिसका ग्रेजुएशन है वो भी यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकता है। तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत बड़ी अपडेट थी जो आप सबसे शेयर करनी थी। तो I hope आप सबको वीडियो पसंद आई है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड अगर किसी भी कैंडिडेट को कोई भी डाउट है इस वैकेंसी से रिलेटेड, कोई syllabus समझ में नहीं आया है या syllabus को दोबारा से डिफाइन करना है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, तो उसी टॉपिक के ऊपर हम दोबारा से वीडियो, अ, यहाँ पर क्रिएट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.